सिंप्लिफिकेशन के पार्ट फॉर में कुछ और क्यूश्चन की प्रैक्टिस कर लेते हैं अपन कुछ ट्रिक्स हैं ये कि डारेक्ट ऐसे क्यूश्चन आजाएं तो कैसे सोल करना है देखो 9 पलस 3 बाइ 5 अगर इसको सोल करना है तो भाया कहीं LCM लो जो सिंपल अपना जो बेसिक फॉर्मुला है बेसिक से जैसे हम करते हैं LCM लिया फिर उसको मल्टिप्लाइ किया वह वाला तरीक है नहीं डारेक्ट लिख दो 9 3 बाइ 5 आंस्वर यही होगा फॉर एक्जामपल 23 पलस में 17 बाइ 19 अब एक चीज हमेशा दिहान रखना ऐसे कुस्चन में जो यह नुम्रेटर एंड डिनोमिनेटर होते ना नहीं यह डिनोमिनेटर होता है यह नुमिनेटर होता है तो डिनोमिनेटर हमेशा बढ़ा होगा ठीक है यह वैलू हमेशा बढ़ी होगी इससे अगर नहीं है तो इसको बनाया जाता वो भी कैसे हम बात फिर इसकांसर होगा डारेक्ट यह है उसके बाद यह कुष्चन है डारेक्ट लिख दो कैसे 16 पलस में 5 कितना होगा 21 वन बाइफोर इसको डारेक्ट लिख दो 9 पलस 7 16 जोड़ा इनका जो यह क्या होता है इंटीजर होता ही और यह फ्रिक्शन वैलू होती है ठीक है अब इसको और इसको जोड़ तो कितना होगा 16 अब इनका बेस सेम है तो बेस सेम है तो पलस हो जाएगा कोई LCM लेने की वह वैसे जुरूत नहीं है तो बेस सेम है तो यह 3 पलस 1 4 4 से 4 गैंसिल 1 आ जाएगा 17 है ना करना है जिसका बेस सेम है इसका सेम है तो 5 पलस 2 7 7 से 7 कट गया 1 आ गया अब बच गया 1 बाइटू लिख दो 59 पलस में 1 और 1 बाइटू लिख ओगया 60 1 बाइटू आंसुअ डारेक्ट 147 बाइन यह क्यूश्चन है अब इसका पलस कर लो 290 290 पलस में 102 कितना हो गया 302 में सेम इसका सेम 7 पलस 2 9 9 से 9 कैसे लगे 1 आ गया ठीक है बच गया कीतना 3 बाइट फाइफ इसको लिख दो, 9 है इसको divide कर दो किस से 1 से ही divide करता हो मतलब divide मतलब part में कर दो 8 plus 1 same 9 ही होता है तो अब यह 1 आ गया 1 में से minus कर दो 3 by 5 यह यहाँ पे जाएगा 5 5 minus 3 तो कि दना आ जाएगा 2 by 5 8 plus 2 by 5 अंस्वर होगा direct कुछ भी नहीं करना आपने को कोई LCM नहीं लेना माइनस में 3y क्योंकि यह करने से यह positive आ जाएगा simple सी बात है यह उसके बाद 17 minus 13 by 5 13 by 15 वही 16 plus में 1 1 से यह यहाँ पे जाएगा तो कि दना 15 minus 13 तो आ जाएगा 2 by 15 लिके दो ऐसे question देखो 25 minus 12 by 15 लिके दो 24 अपने को कोई लिकना यहाँ तो यूज करना ही नहीं है ऐसा question direct पूचा जाए 24 15 गया यहाँ पर अगर वो plus से यह करेंगे तो 24 plus में 1 1 में से 15 15 यहाँ पे जाएगा LCM लेंगे तो 12 minus कर दो 15 में से 3 by 15 आंस्वर हो गया ठीक है अब इसको काट दो तो यह आंस्वर आजाएगा उसके बाद 24 minus 9 by 11 कर दो ब्रेक 23 और plus में 1 है तो कैसे जाएगा 11 by 9 यह हो जाएगा 2 by 11 है ना 23 2 by 11 अब इसको भी से 19 में से कुछ करने करना 32 एक माइनस हो जाएगा तो 1 में से यह उपर जाएगा 19, 19 में से 17 गया कितना बचा 2, 2 by 19 अब इसको देखो यह question है क्या करना है integer को plus कर लो 27, 15 कितना हो गया 42 और 12 और 18 कितना हो गया यह 12 minus का यह plus का 18 तो 6 आगया 6 यह plus का आएगा 6 इसमें जोट दिया 48 आगया ठीक है यह तो हमारी integer की value total value होगी उसके बाद base same किसका है भाई base इसका same है ठीक है 5 और 5 क्या करना है अपने को 1 by 2 plus का उठालो सबसे पहल plus में 3 by 4 minus में 2 by 5 plus में 4 by 5 अब क्या करना है LCM ले लो भाई सब का total LCM ले लिया 20 आगया 10, 15, minus में 8, plus में 16 sol किया अपना आगया बनाना पड़ेगा कैसे वही तरीका जो अपने क्या किया था यह 48 आए ना अब 40 इसको हम breaker करके लिख सकते हैं कैसे इसको भी अमें वो breaker नहीं जूरुत में नहीं 48 plus में 1 13 by 20 20 और यह हो जाएगा तो यह हमारा आगया 49 by 49, 9, 3, 30 30 by 20 अब यहाँ पर एक बार एक चीज समझ लो यह जो है थोड़ा सा हमने पिछे क्या किया था breaker करके किया था minus की जो value थी यहाँ पर हमें यह plus का ही है तो हमें क्या करना है कि अगर जब denominator छोटा हो तो इसको बड़ा बनाना पड़ता है कैसे बनाना है देखो यह जो trick इसने यूजगी इसमें minus वाला कोई funda ही नी इसमें trick इसने क्या यूजगी trick क्या यह formula ही होता है यार 48 था तो इसको break कर दिया small कर दिया कैसे 1 by 13 by 20 ठीक है तो हमेशा याद रखना कि जो denominator हो बड़ा होना चाहिए numerator से ठीक है उसके बाद trick क्या integer की यह integer होता है यह friction value होती है अब यह question है integer को plus किया plus कर दो सबको 49 आगया उसके बाद base किसका same है 7 और 7 5 प्लस 2 7 तो 1 आजाएगा ठीक है इसका और इसका हम जब LCM करेंगे तो 1 आएगा उसके बाद base किसका same है 4 और 4 का plus कर दो इसको तो 3 plus 1 4 4 7 1 आजाएगा बच गया कितना 3 y 8 इसको लिख दो इन दिनों को plus कर दो 49 plus में 1 plus में 1 61 हो गया और इसको ऐसे लिख दो आंस्वर हो गया यह integer सारा positive में plus कर दिया 88 आगा base किसका same है उसको उठालो सबसे पहले 4 का 4 base है इन दोनों का उठालो 3 plus 1 4 4 से divide करेंगे 4 को 1 आजाएगा बिल्कुल सही है 2 by 7 5 by 7 7 base same है 2 plus 5 7 7 से 7 cancel 1 आजाएगा बच गया किया यह तो 18 नहीं 189 plus में 19 19 2 by 3 answer हो गया कुछ नहीं करना था अपने को अब यह देखो यहाँ पर minus का sign है अब इसको अगर solve करेंगे 117 plus में 13 130 minus में 74 आगया 56 अब basic इसका same है इसका same है इसका भी same है तो 3 by 5 2 by 3 अब LCM ले दो ही यहाँ पर देखो LCM लेना ही पड़ेगा और कोई trick यहाँ पर भी यूज नहीं कर सकते तो 15 3 3 into 3 9 और यह हो जाएगा 10 अब देखो यह क्या हुआ minus में आ गया 56 minus में 1 by 15 इसको solve किया तो अब हमने यहाँ पर वो trick लगानी है जो minus वाले में की थी कैसे break करके 55 plus में 1 अब यहाँ पर इस minus को positive मदला तो कैसे 1 by minus 1 by 15 15 यहाँ पर गया minus में 1 by 15 कितना हो गया 14 by 15 यह सेम चीज उसके बाद यह question है 6 यह minus का 3 यह plus का 7 यह minus का 2 6 में से 3 गया 3 7 में से 2 गया 5 बिल्कुल ठीक है टोटल हो गया positive को उठालो इसको उठालो और यह minus का है इसको उठालो लिग दिया ठीक है minus में इसको उठालो और इसको उठालो ठीक है बिल्कुल सही है तो बेस सेम बेस सेम कर लेते हैं अगर नहीं है को है 1 बैइ 15 फाइब 15 ऐल सिंद्ध और यह वक्षजया सिक्स यहां भी सेंगर लिया वन बाइ 12 और चुबब यहों जाएगा माइनस 3 वाइब 1 बाइ ब्लकुल ठीक है तो एट पलस में 2 बाइ फाइफ माइनस में 2 बाइ फॉर जो हमारी यह वैल हुआ थी यह solve कर दो इसको LCM ले लिया 20 और यह आ जाएगा 3 हमारा answer हो देखो integer को plus कर दो 1 6 7 7 यह minus का 7 इससे cancel हो जाएगा और 8 plus 19 17 और यह minus का 6 सीधर आएगा तो plus का हो जाएगा तो कितना आगा 23 अब जो friction value उसको देख लेखते हैं देखो जिसका same base है इसका base same है इसका base same है positive positive है तो यह तो हो जाएगा 2 by 3 बिल्कुल ठीक है अब यह plus का 1 by 2 यह minus का 1 by 2 cancel अब बच गया 1 by 5 यह minus का इदर आएगा तो minus यह plus का हो जाएगा 1 by 5 plus में 1 by 5 कितना base same है तो 2 by 5 solve कर दो 23 अब इस calcium ले लो 15 और यह आजएगा 16 यहाँ पे तो 24 यह small है इससे तो क्या गया इसने 1 by 15 और 1 ऐसे कर दिया तो यह जो 1 है यह इसमें add हो गया 23 में plus में 1 और 1 by 15 अनदर टाइप कुन सा है देखो यह percentage को plus करने वाल है तो कैसे होगा 71 परशंट अब यह question है अब आपने simple सा दिख रहा है कि इसका plus करने पर 100 बनता है और यह nearest value है तो इसको break कर लिया 7 10 plus में 20 सेम है न तो अब 100 परशंट of 7 10 की value क्या होगी 7 10 ही हो जाएगी बस गया 20 20 परशंट of 17 कर दो भी यह 71 परशंट of 20 निकालोगे क्योंकि इसका तो एक साथ सो दस का तो निकाल लिया तो 20 परशंट उल्टा कर दो 20 परशंट of 71 कितना होगा 14.2 आंसवर आज़ा इस question को देखो यह क्या है इसको plus करते है और इसको plus करते है तो 100 बन रहा है इसकी friction value क्या होती है 4 by 7 4 by 7 in 2 में 7 तो 7 से 7 कट जाएगा 4 बच जाएगा आंसवर आगया यह friction value होना हम percentage में पढ़ेंगे तब थोड़ा ध्यान रहेगा तो इसको वैसे आप यहां पर याद रखा करो इन चीजों के practice करो तब देखो यह इसको plus करते हैं और इसको तो कितना बनता 400% बनता है यह मैंने पहले किया है सोल इसली मुझे याद आप question जब exam में आता है तब थोड़ा सा भाई होता है confusion लेकिन देखके थोड़ा सा idea लगा लिया ठीक है 400% हो गया अब 100% अगर आपको किसी को पता है किसी भी चीज की value तो उसको आप charge multiply कर दोगे तो उसकी 400% आजाएगी वैसे ही 100% of this value अभी 216 अभी 216 अभी 216 अभी 216 में 60 हो गया अब 100% of 216 की कितनी value होगी इतनी value होगी 216 in 2 में 400 निकालनी तो 4 से multiply गर दिया 864 आगया अब हमारे पास क्या बसता है 60 की value निकालनी है अब 208 1 by 3% of 60 200% of this value इसको plus करेंगे तो यही आएगे न 8 1 by 3% अब 100% स्याट की value कितनी है 600 200% 120 अब 8 1 by 3 कितना होता 1 by 12 यह friction value है इसकी और 1 by 12 और इसका 60 का 1 by 12 कितना होगा 5 भी जाएगा तो यह प्लस कर दो 125 प्लस कर दिया 989 तो यह सिंप्लिफिकेशन के कुछ क्योशन पे प्रेक्टिस कर लिया अगरो भाई थैंक्यू फॉर वाचिक यह सुदियो